नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम पढ़ेंगे ढोल के बारे में या Asiatic Wild Dog। रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए आया था, एक स्टडी हुआ था जहां 114 तालुकास या तहसील्स को आइडेंटिफाई किया गया where habitats can be consolidated to enhance population connectivity for the dhole और Asiatic Wild Dog। देखिए दोस्तों, हमारे देश में Asiatic Wild Dog की जो पॉपुलेशन है वो डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है, तो कंजर्वेशन की जरूरत है। अब ये स्टडी में ये बोला गया 114 तालुकास या तहसील्स को इन्होंने आइडेंटिफाई किया है जहां पॉपुलेशन कनेक्टिविटी बढ़ाना चाहिए। अब देखिए पॉपुलेशन कनेक्टिविटी मतलब क्या होता है, मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए ये हमारा साउथ इंडिया है, ये हमारा वेस्टर्न घाट्स एरिया है। अब ये वेस्टर्न घाट्स एरिया में कई सारे हैबिटेट्स हैं, किसका? Asiatic Wild Dog का, पर वो कन्फाइंड हैबिटेट्स है। मतलब देखिए इस एरिया में इनके हैबिटेट हो सकता है जहां अच्छा खासा पॉपुलेशन है, फिर कहीं दूर इधर एक पॉपुलेशन हैबिटेट होगा, फिर इधर एक हैबिटेट होगा। अब ये तीनों के बीच में कनेक्टिविटी होनी चाहिए, बेसिकली इनकी फ्री मूवमेंट होनी चाहिए, तब जाके इंटरेक्शन होगा, तब जाके ब्रीडिंग ज्यादा होगा, तब जाके पॉपुलेशन बढ़ने का चांस है। तो पॉपुलेशन कनेक्टिविटी मतलब फ्री मूवमेंट, एक हैबिटेट से दूसरे हैबिटेट तक फ्री मूवमेंट ऑफ ढोल हमें इंश्योर करना है। इसके लिए जो कुछ भी करना है करना है। तो ये जो स्टडी है, इस स्टडी के दौरान 114 ऐसे तालुक या तहसील्स को आइडेंटिफाई किया गया जहां पॉपुलेशन कनेक्टिविटी एनहांस करने के लिए कुछ किया जा सकता है, तो इसलिए न्यूज में आया है। ठीक है, ढोल का साइंटिफिक नेम है कुओन एल्पिनस। आप दोस्तों ढोल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स। इन्हें Asiatic Wild Dogs भी बोलते हैं क्योंकि ये केवल एशिया में दिखता है। एशिया में कहाँ कहाँ? Central, South, East Asia, South East Asia etcetera. Asia में सबसे ज्यादा आपको इंडिया में इनके पॉपुलेशन मिलेगा। इंडिया में तीन मेजर लैंडस्केप है जहां इनके हैबिटेट है। एक है वेस्टर्न घाट्स, दूसरा है सेंट्रल इंडिया, तीसरा है North East India. It is a highly social animal. Social animal मतलब दोस्तों ये हमेशा ग्रुप्स में रहेगा, अकेले नहीं घूमेगा। They live in large clans without rigid dominance hierarchy. अब ये डोमिनेंस हायरार्की मतलब एक इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है। देखिए आपने शायद नोटिस किया होगा कई सारे एनिमल ग्रुप्स में एक एनिमल दूसरे एनिमल्स को डोमिनेट करते हैं, मतलब लीडर बन जाता है, उनके ऑर्डर्स को बाकी सारे एनिमल्स चुपचाप फॉलो करते हैं। इसी को बोलते हैं दोस्तों डोमिनेंस हायरार्की। ये डोमिनेंस हायरार्की आपको मंकी ग्रुप्स में देखने को मिलेगा, एलिफेंट ग्रुप्स में देखने को मिलेगा, और भी ढेर सारे एग्जाम्पल्स है जहां डोमिनेंस हायरार्की है। पर ये जो ढोल पॉपुलेशन है या फिर ढोल के जो क्लान्स रहते हैं, इनमें कोई डोमिनेंस हायरार्की मेंटेन नहीं करते हैं, सबके लिए इक्वल स्टेटस है, इक्वालिटी है basically. And they contain multiple breeding females. अब ये मल्टीपल ब्रीडिंग फीमेल्स मतलब क्या होता है? बिहेवियरल ecology में इन्हें पॉलीएंड्री बोलते हैं। It is a class of mating system where one female mates with several males in a breeding season. एक ही ब्रीडिंग सीजन में जब एक फीमेल एक से ज्यादा मेल के साथ ब्रीडिंग करता है, इसको ecology में पॉलीएंड्री बोलते हैं। और ये जो ढोल पॉपुलेशन है ये पॉलीएंड्री मेंटेन करता है, है कि नहीं?
अब International Union of Conservation of Nature का एंडेंजर्ड लिस्ट में आता है, क्योंकि इनकी जो पॉपुलेशन है डिक्लाइन होते हुए नजर आ रहा है। अभी के हिसाब से ढाई हजार से कम पॉपुलेशन है ढोल का, तो इन्हें कंजर्व करने की जरूरत है। फिर देखिए इनके पॉपुलेशन डिक्लाइन होने का कारण क्या क्या है। एक है हैबिटेट लॉस, डिफॉरेस्टेशन की वजह से इनको रहने की जगह नहीं है, धीरे धीरे हैबिटेट लॉस हो रहा है। फिर loss of prey, competition with other species. Obvious सी बात है दोस्तों, कंपटीशन तो रहेगा ही, दूसरे जो प्रेडेटर्स है कार्निवोर्स है उनके साथ इनकी पॉपुलेशन है, वैसे भी ये छोटे हैं, है कि नहीं, तो ये थोड़ा कम हंट कर पाते हैं प्रेस को। फिर persecution due to livestock predation. अब ये क्या होता है दोस्तों, लाइव स्टॉक प्रेडेशन। लाइव स्टॉक मतलब क्या होता है आपको पता ही होगा, जो cattle, sheep, goats etcetera etcetera, इन्हें जब डोमेस्टिकेट करते हैं मीट के लिए, दूध के लिए, इसको लाइव स्टॉक बोलते हैं। अब अगर मान लीजिए आप एक फार्म चला रहे हो, एनिमल फार्म चला रहे हो, और इस तरह की Asiatic Wild Dogs आके आपके एनिमल्स को, हो सकता है कैटल होगा, शीप होगा, गोट होगा, इन्हें पकड़ के खा रहा है, तो आप क्या करोगे? तो ऑब्वियस सी बात है उन्हें आप या तो आपको भगाओगे या कुछ लोग इन्हें मार देते हैं। तो ये जो Asiatic Wild Dog जब लाइव स्टॉक के ऊपर अटैक करते हैं ना, तो जो फार्म ओनर्स वगैरह इन्हें मार देते हैं, तो ये भी इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन होने का एक कारण है, ये बता रहा है। फिर disease transfer from domestic dogs, जो डोमेस्टिक डॉग्स हैं उनमें जो डिसीजेस होता है वो इनमें भी ट्रांसफर हो जाता है, तो ये बताया जा रहा है, ठीक है। तो ये सब रीजन है इनके पॉपुलेशन डिक्रीज होने का। फिर देखिए इनके सिग्निफिकेंस क्या है। They play an important role as apex predators in forest ecosystem, ठीक है। ये एक टॉप प्रेडेटर है फॉरेस्ट इकोसिस्टम में, फूड चेन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Besides the tiger, dhole is the only large carnivore in India that is under IUCN endangered category. देखिए International Union of Conservation of Nature में दो ही कार्निवोर है, बेसिकली बड़ा कार्निवोर है जो एंडेंजर्ड कैटेगरी में है। एक है हमारा नेशनल एनिमल टाइगर, दूसरा है dhole. Very important. And do you know 2014 में Indian government sanctioned its first dhole conservation breeding centre. देखिए ढोल कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर है कहां पे? आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम में, Indira Gandhi zoological park, right. In India dhole is protected under schedule 2 of the wild life protection act 1972, ठीक है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 2 में आता है ढोल जो है। अब दोस्तों डोमिनेंस हायरार्की का एक एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं। ये देखिए फोटो में, यह है मैंड्रिल। आपने वाल्ट डिज्नी का लायन किंग मूवी देखा होगा ना, उसमें एक कैरेक्टर है मैंड्रिल, एक मंकी रहता है ना, एक्चुअली वो मंकी नहीं है, मैंड्रिल है, ठीक है। ये अफ्रीका से बिलोंग करते हैं। तो ये जो मेल मैंड्रिल है, इनके नाक के ऊपर ये देखो आप, एक ब्राइट कलरिंग है। तो ये कलरिंग इनके शरीर में जब टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस होता है ना, उसके हिसाब से आता है। टेस्टोस्टेरोन मतलब एक मेल सेक्स हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। अब जिनमें ये टेस्टोस्टेरोन ज्यादा प्रोड्यूस होगा उसके हिसाब से इनके नोज के ऊपर ये जो कलरिंग है ना वो ज्यादा ब्राइट हो जाएगा।
जिसका नोज के ऊपर ये जो कलरिंग ज्यादा होगा वही बन जाएगा इनके ग्रुप का लीडर। दूसरे मैंटल को ये देखने से पता चल जाएगा यही बॉस है हमारा। फिर इनके ऑर्डर्स को सारे फॉलो करते हैं। तो बेसिकली एक रैंकिंग सिस्टम है। देखिए क्या बोला है, in social living groups members are likely to compete for access to limited resources and mating opportunities. देखिए सोशल ग्रुप्स में हमेशा फाइटिंग होता है, एक तो रिसोर्सेज के लिए, फिर मेटिंग करने के लिए फीमेल के साथ। तो ये फाइटिंग वगैरह अवॉइड करने के लिए इस तरह की एक रैंकिंग सिस्टम एस्टैब्लिश करते हैं ग्रुप्स में, जिसमें एक दूसरे से ऊपर होगा, फिर वो अगर चाहे तो दूसरा हट जाएगा। तो इस तरह की एक सिस्टम है ना, इसे हम Dominance Hierarchy बोल सकते हो। देखिए डोमिनेंस मतलब individuals preferential access to resources over another, दूसरे से ज्यादा मुझे एक्सेस है, तो इसको बोलते हैं डोमिनेंस। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, this is called Dominance Hierarchy, ठीक है। तो दैट्स एंड ऑफ it दोस्तों। आई होप आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.